आप लोग देख सकते हो कि मेरे पास इस समय 130 Magic Cube Fragment है और आप लोग भी कैसे Unlimited Magic Cube Fragment ले सकते हो मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा तो वीडियो आप लोग पूरी देखना और वीडियो पसंद आ जाएगी तो वीडियो को लाइक करका चैनल को सब्सक्राइब जयू लोग आ जाओगे तो यहां पर आप लोगों को Magic Cube Fragment और यहां पर एक Custom Room Card तो आप लोग अल्लिम्टेड Magic Cube Fragment यहीं से ले सकते हो यह इस टोकन से अब आप लोग को मन में आ रहा होगा कि यह टोकन अल्लिम्टेड कैसे बना सकते हम लोग क्राफ्लेंट खिलने के लिए आप लोग मैप पे स्टार्ट कर दो और मैप पे जैसी आप लोग स्टार्ट कर दोगे तो आप लोग को डारेक अंदर चल लेकर चला जाएगा तो यहां पर मेरा मैच स्टार्ट हो चुका है और जब मैं यह पूरा गेम खतम कर लूँगा उसके बाद मैं बताता हूँ कि आ मत लेना ने तो आप लोगों का टोकन वेश्ट हो जाएगा तो जैसी मैं इस बंदे के किल कर लूँगा तो उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि आप लोगको कितना टोकन मिलेगा अभी मेरे पास पांच टोकन आप लोगको एक गेम खिले पर कितना टोकन मिलेगा मैं आपको है और आप लोग को मन में यह सवाल आ रहा होगा कि अब मैं गेम तो खेलूंगा तो मुझे 6 token मिलेगा 5 token मिलेगा तो मैं लिम्टेट कैसे बना सकता हूं लिम्टेट टोकन बनाने के लिए मनक कहने एक कमेंट बॉक्स में यक आटो किलिकर की लिंक दिया, वहां से आप लोग किलिकर कर जाओ, और मैंने पूरा डीटेल में वहां पर बता दिये कि आप लोग आटो किलिकर को फिरफायर में लगा, और ये Craftland token को आप लोगा limited कैसे बना सकती हो तो जा उस वीडियो को देख लो और पूरे वीडियो देखना और आपको वह वाली वीडियो और ये वाली वीडियो दोनों पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक करकर चैनल सब्सक्राइब जार से कर देना चलिए बडते हैं सिने फू भाव बाव